गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी व्याकरण में पढ़ेंगे पाठ पांच, संधि। संधि को इंग्लिश में कहते हैं ज्वाइनिंग। यहाँ पे जैसे शब्द दिया है, सूर्योदय, हिमालय, वर्षतु। तो सूर्योदय किन दो शब्दों से मिलकर बना है? सूर्य प्लस उदय। तो ये इसे क्या कहते हैं? इन दोनों शब्दों का क्या हुआ है यहाँ पे? संधि हुआ है। हिम प्लस आलय क्या बना? हिमालय। वर्षा प्लस ऋतु, वर्षतु। इस प्रकार संधि का शाब्दिक अर्थ है मेल, परंतु व्याकरण में इसका भिन्न अर्थ होता है। व्याकरण में दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को ही हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। संधि के द्वारा बने शब्दों को जब हम अलग अलग करते हैं तो उसे संधि विच्छेद कहते हैं। जैसे नमस्ते को जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो क्या लिखेंगे? नमः प्लस ते। धर्मात्मा को धर्म प्लस आत्मा। संधि के भेद कितने होते हैं? संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि क्या होते हैं? जब दो स्वरों के मेल से नया शब्द बनता है तो उसे हम क्या कहते हैं? स्वर संधि। जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा है? भाव प्लस अर्थ। तो भाव में भी व के साथ कौन सा स्वर है? अ। और अर्थ का पहला स्वर क्या है? अ। तो अ प्लस अ क्या बन गया? आ। तो भाव प्लस अर्थ क्या बन गया नया शब्द? भावार्थ। इसी को हम क्या कहते हैं? स्वर संधि कहते हैं। यहाँ पे दोनों शब्द के पहले शब्द के अंत में और दूसरे दूसरे शब्द के प्रारंभ में क्या है? स्वर है, इसीलिए इसे हम स्वर संधि कहते हैं। उसी प्रकार व्यंजन संधि क्या होता है? जिन ध्वनियों में संधि हो रही है उनमें से एक अथवा दोनों व्यंजन हो तो व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे दिक प्लस दर्शन, दिक का अंतिम अक्षर क्या है? क, जो कि व्यंजन है, और दर्शन का पहला अक्षर क्या है? द, ये भी व्यंजन है। तो क प्लस द क्या बन गया? ग, आधा ग द। तो शब्द क्या बनेगा? दिक प्लस दर्शन का दिक दर्शन। तीसरा है विसर्ग संधि। स्वर अथवा व्यंजनों के साथ विसर्ग के मेल से विसर्ग में जो परिवर्तन होता है उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मनः प्लस अनुकूल, तो विसर्ग संधि की पहचान क्या है? विसर्ग की जो ये मात्रा है, ठीक है। तो विसर्ग प्लस अ क्या हो गया? ओ की मात्रा। तो मनः प्लस अनुकूल क्या हो गया नया शब्द? मनोनुकूल। I hope सबको चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो आपका वर्क क्या है? इसके जो एक्सरसाइज क्वेश्चन है ये आपको सेल्फ फिल करना है और इसे ग्रुप में सेंड करना है। अब हम इसके प्रश्न उत्तर लिखेंगे। पहला प्रश्न क्या है? संधि से क्या तात्पर्य है? सुधारण उत्तर दीजिए। तो उत्तर क्या है? व्याकरण में दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। जैसे सूर्य प्लस उदय, सूर्योदय। दूसरा प्रश्न है, संधि विच्छेद किसे कहते हैं? संधि के द्वारा बने शब्दों को अलग अलग करना क्या कहलाता है? संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे नमस्ते को कैसे विच्छेद करते हैं? नमः प्लस ते। प्रश्न नंबर तीन क्या है? संधि के कितने भेद है? उदाहरण सहित बताइए। तो संधि के तीन भेद है। पहला है स्वर संधि। दो स्वरों के मेल को स्वर संधि कहते हैं, जैसे भाव प्लस अर्थ, भावार्थ। दूसरा है व्यंजन संधि। जिन ध्वनियों में संधि हो रही है, उनमें से एक अथवा दोनों व्यंजन हो तो उसे हम क्या कहते हैं? व्यंजन संधि। जैसे दिक प्लस दर्शन, दिग्दर्शन। तीसरा क्या है? विसर्ग संधि। स्वरों अथवा व्यंजनों के साथ विसर्ग के मेल से विसर्ग में जो परिवर्तन होता है, उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मन प्लस अनुकूल, मनोनुकूल। तो ये सभी आंसरों को आपको अपने हिंदी व्याकरण की कॉपी में लिखना है और इन्हें याद भी करना है। Have a nice day.